मिस वर्ल मानुशी छिल्लर का डॉक्टर बनने का सपना खटाई में पड़ता हुआ नज़र आ रहा है भगत फूल सिंग महिला मेडिकल कॉलिज से एमबीबियस की पढ़ाई कर रही मानुशी छिल्लर के एक्जाम देने पर कॉलिज प्रिशासन ने बेन लगा दिया है मानुशी छिल्लर मिस वर्ल प्रतियोगिता में जाने की वज़े से सप्लिमेंटरी एक्जाम भी नहीं दे पाई थी मानुशी छिल्लर ने 2017 में मिस वर्ल का खताब जीत कर अपना एक सपना तो पूरा कर लिया है पर डॉक्टर बनने का सपना थोड़ा परिशानियों भरा हो सकता है दरसल मानुशी हर्याना के गौहाना में भगत फूल सिंग महिला मेडिकल कॉलिज से डॉक्टरी की पढ़ाई में पहला प्रयास पूरा कर चुकी थी लेकिन जब उन्होंने मिस वर्ल कॉंपटिशन में जाने का फेसला लिया तब कॉलेज में दूसरा प्रयास शुरू हो गया था लेकिन उस समय मानुशी कॉलेज में छुट्टी का पत्र देकर चली गई थे मिस वर्ड बनने के बाद से मानुशी कॉलेज नहीं गई जिसके चलते उनके 2018 में हुई प्रयास एक्जाम और सप्लिमेंटरी एक्जाम भी छोड़ गए और एक्जाम छोड़ने के लिए कॉलेज में किसी भी तरीके का नोटिस नहीं दिया जिसके चलते कॉलेज प्रशासन ने मानुशी के आगे एक्जाम्स पर रोक लगा दी है 17 साल बाद भारत को मिस वर्ड का खताब दिलाने वाली मानुशी छिल्लर जब हर्याना में अपने मेडिकल कॉलेज पहुंची तो उनके स्वागत के लिए भविस समारों का आयूजन किया गया था साथी उन्हें परुसकार से भी सम्मानित किया गया था कॉलेज की सभी छात्रों ने मानुशी के स्वागत समारों में हिस्सा लिया और कॉलेज ने मानुशी को हर एक लड़की के लिए प्रिणा भी बताया लेकिन अब कॉलेज ने अपने रूल्स को ध्यान में रखते हुए मानुशी की आगे की पढ़ाई पर रोक लगाने का फैसला लिया है क्योंकि उन्होंने एक्जाम मिस होने पर कॉलेज प्रशासन को किसी भी तरीके का नोटिस नहीं दिया था कॉलेज की डिरेक्टर एपीएस बत्रा ने कहा कि मानुशी ने 2018 में हुए सप्लिमेंटरी एक्जाम भी नहीं दिये हैं और उनकी तरफ से कॉलेज के पास कोई नोटिस भी नहीं दिया गया जिसके कारण वो अब सीधे तोर से कॉलेज में आकर एक्जाम नहीं दे सकती आगे एक्जाम देने के लिए उन्हें पीजियाई से अनुमती लेनी होगी किसी भी MBBS विद्यार्थी को मेडिकल काउंसिल के नियमों का पालन करना होता है उसी के आधार पर आगे छात्र परिक्षा दे सकते हैं इसके लिए हर छात्र को 75 फीसदी एक्जाम देना जरूरी होता है जिसके बाद कॉलेज के डिरेक्टर या डीन फैसला लेते हैं कि विद्यार्थी परिक्षा दे सकते हैं या नहीं मानुशी छिल्डर ने मिस वर्ड का खताब तो जीत लिया लेकिन अब देखना ये होगा कि भविश्व में वो अपना डॉक्टर बनने का सपना पूरा कर पाती है या नहीं सुनील जिंदल टोटल निउस गोहना